जिस दिन में अपनी लिए कुछ नहीं कर पाऊंगा, उसी दिन में अपना बैक पैक करूंगा और चला जाऊंगा। ये तो आपने सुना ही होगा। बिजनस वर्ड के सबसे नायाब रतन यानि रतन टाटर सर नहीं रहे। 9 अक्टूबर 2024 यानि आज उनका निदन हो गया। उनकी मोत की खबर सुनकर आज हम सब की आखे नम हैं। इनका नाम किसी पहचान का मोहताज नहीं। इनकी शक्सियत देखें तो वो सिर्फ एक बिजनस मैन ही नहीं बलकि एक सादगी से भरे नेक और दर्यदल इंसान भी थे। तो आज हम आपको रतन टाटर सर की थोड़ी सी स्टोरी बताने वाले हैं। बात करें इनकी जनम की। तो रतन टाटर सर का जनम 28 दिसंबर 1937 को मुंबाई में नवल और सूनु टाटर के घर हुआ थ थे उन्होंने नवल टाटर को गौद लिया था। नवल टाटर भी एक सक्सेस्फुल विजनसमेन थे। जब रतन टाटर 10 साल की थे तब वे अपने माबाप के डाइवोस की वज़े से अरग हो गए थे और उनकी दादी नहीं उने पाला था। बात करें इनकी पढ़ाई की कि टाटर परिवार से होने की बावजूद भी उन्होंने टाटर स्टील के शोप फ्लोर से काम की शुरुवात की। 1991 में J.R.D. टाटर के बाद रतन टाटर सर्प को टाटर ग्रूप को चेर्मेन बनाया गया। उनकी लेडर्शिप की वज़े से टाटर ग्रूप ने कई नह ब्रेंड बन गया। रतन टाटर सर का सबसे बड़ा कॉंट्रिब्यूशन टाटर ग्रूप को एक ग्लॉबल कंपनी बनाना था। उन्होंने टाटर मोटर्स, टाटर स्टील और भी कंपनीों को सक्सेस्फुल बनाया। रतन टाटर सर हमेशा से साथगी और आम लोगों की ज सान के लिए प्रेड़ना है जो बड़े सपने देखता है और उन्हें साकार करना चाहता है रतन टाटा सर के सामने कई चुनोतिया भी आई लेकिन उनकी पेशें और हाड़ वर्क ने उन्हें हर मुश्तिल से बाहर निकाला उनका कहना था कि मौके को अपने पास आने का वर्कर भी थे जो हमेशा समाज की भले के बारे में सोचते थे उन्होंने समाज सेवा, सिक्षा और स्वास्थे के शेतर में कई कोंट्रिविशन किया 2012 में रतन टाटा सर ने टाटा ग्रूप के चेर्मेन पद से रिटार्यमेंट ले लिया, लेकिन वो हमेशा एक्टिव रहे, चाहे वो स्टार्ट अप में निवेश हो या समास्थिवा का काम, उनकी साथगी, इमानदारी और दयारूता ने उन्हें एक ऐसा व्यक्ति बनाया से लोग दिल से समान देते हैं, इसके अलावा उन्हें जानवरों से खास सोल पर स्ट्रीट डोग से काफी लगाव था, वो कई प्राइवेट ओगनाजेशन और एनिमल शेल्टर्स को दान भी करते थे, इसके साथ ही वो किसी भी मुसीबत की स्थिती में मदद के लिए तया हमेशा लोगों पहरित करती रहेंगी, रतन टाटा सर हमें ये सिखा कर गई है कि एक सच्चा डिडर वही होता है जो ना सिर्फ अपने बिजनस के लिए बल्कि समाज के लिए भी काम करता है, उनकी सोच और उनके काम ने ना जाने कितने लोगों की जिनकी को बहतर बनाया है वो हमेशा हमारे दिलों में जिन्दा रहेंगी, आखरी में मैं बस एक बात कहना चाहूंगी कि जिने हम खो देते हैं, वो सितारे बन कर हमेशा आसमान में चमकते हैं, हम उनकी आत्मा के शांती के लिए प्रातना करते हैं, दोस्तों अगर आपको रतन टाटा सर की ये प्रे